हाय गाइस, मेरा नाम है शिवाय और आप देख रहे हैं get PC help YouTube channel. तो हम अपने यूट्यूब चैनल पे लैपटॉप से रिलेटेड Video कंटेंट बनाते रहते हैं। अगर आपके लैपटॉप में कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी समस्या आ रही हो तो हमारे यूट्यूब चैनल पे विज़िट करें और सर्च करें अपनी समस्या को, और वहाँ पे हमारे बहुत सारे Video देखने को मिल जाएंगे और Video को देखकर आप अपनी समस्या को हल कर सकते हैं। तो चलिए इस Video में हम बात करते हैं This Pc का जो शॉर्टकट होता है, या फिर ये कह लें कि फाइल मैनेजर को, फाइल मैनेजर का शॉर्टकट जो है Desktop स्क्रीन पे कैसे लाएं। ठीक है, यहाँ पे मान लीजिए या फिर नया नया कंप्यूटर लाए हैं, लैपटॉप लाए हैं, तो वहाँ पे आपको This Pc का मान लीजिए वहाँ पे ऑप्शन नहीं दिखा रहा है, या फिर आपको लैपटॉप को रीसेट किया है या फिर विंडोज़ न्यू इंस्टॉल किया है तो वहाँ पे This Pc का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है, या किसी कारणवश डिलीट हो जाता है, तो हमको उसको कैसे लाएं। तो यहाँ पे हम तीन विधि बताने वाले हैं। तीन विधि से बड़ी ही आसानी से आप जो है This Pc का ऑप्शन या फाइल मैनेजर का ऑप्शन ला सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका जो है, यहाँ पे हम राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे एक न्यू पेज का ऑप्शन दिया हुआ है। न्यू, एक न्यू फोल्डर जो है, न्यू में एक फोल्डर का ऑप्शन दिया हुआ है, उस पर हम क्लिक करेंगे और कहीं भी खाली स्थान पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे जो फोल्डर हमारा है तैयार हो गया है। अब इस पे हम डबल क्लिक करते हैं और आप देख रहे हैं कि यहाँ पे फाइल मैनेजर जो है ओपन हो चुका है। अब यहाँ से फ़ोटो, Video और गाने जो हैं और सॉफ्टवेयर हैं, उनको हम बड़ी ही आसानी से एक्सेस कर पाएंगे, उनको हम देख पाएंगे। हम मान लीजिए म्यूज़िक में फ़ोटो हैं, वहाँ पे हम फ़ोटो को देख सकेंगे। अब यहाँ पे चलिए दूसरे नंबर टिप्स की बात करते हैं। यहाँ पे टाइप here to search में हम लिखेंगे This PC, यहाँ पे हमने This Pc लिखा और यहाँ पे This Pc का जो आइकन है यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कुछ ऐसा This Pc का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ से इस पे क्लिक करके हम गैलरी को एक्सेस कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम इस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो फाइल मैनेजर जहाँ से फ़ोटो वीडियो एक्सेस करना होता है वहाँ ये सब आ चुका है। अब यहाँ से भी हम ओपन कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए टिप्स नंबर तीन की बात करते हैं कि आ, तीन नंबर विध में हम देखेंगे कि जो This Pc का लोगो है, आइकन है, शॉर्टकट है, उसको हम डेस्कटॉप स्क्रीन पे कैसे लाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम विंडोज़ विंडोज़ पे हम आ, क्लिक करेंगे या फिर अपने कीबोर्ड से विंडोज़ की प्रेस करेंगे और सबसे नीचे जो आ जाएंगे फिर वहाँ पे लिखा होगा विंडोज़ सिस्टम। विंडोज़ सिस्टम पे जैसे ही क्लिक करेंगे और यहाँ पे This Pc देखने को मिल जाता है। अब इसको लेफ़्ट की दबाए रखना है और उठा के ड्रैग करते हुए कहीं भी पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पे जो हमारा This Pc का शॉर्टकट है वो यहाँ पे आ चुका है। अब इस पे हम डबल टैप करेंगे और यहाँ पे उसका फाइल मैनेजर जो है, मान लीजिए फाइल मैनेजर जहाँ से फ़ोटो वीडियो जो है एक्सेस कर पाएंगे, तो यहाँ से ओपन हो जाता है। और आपने देखा कि बहुत ही आसानी से जो है This Pc का ऑप्शन जो है शॉर्टकट वो हम डेस्कटॉप स्क्रीन पे कैसे ले आए हैं और उसको कैसे ओपन किया है। तो Video अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ Video को LIKE करना, अगर चैनल पे नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को SCRIBE कर लेना। हम ऐसी Video कंटेंट बनाते रहते हैं जिससे आपकी जो जो बिगनर हैं उनको भी एक थोड़ी मदद मिल सके, जिससे वो कुछ सीख सकें। अगर उसमें कोई भी प्रॉब्लम उनके ज़रिए आ गई हो तो उसको सॉल्व भी वही कर सकें बड़ी ही आसानी से। तो चलिए मिलते हैं कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग Video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।